जय हिंद, वंदे मातरम साथियों, स्वागत है Daily Study में। आज की इस वीडियो में bihar police कांस्टेबल का जो नई वैकेंसी आई है उसके लिए Science जो कि टॉपिक मोस्ट इम्पोर्टेंट है आपके सिलेबस के अनुसार, उससे संबंधित क्वेश्चंस कराऊंगा। तो आप लोग हमारे साथ बने रहिएगा। और आपको बताना चाहूँगा इस वीडियो में bihar police कांस्टेबल के इतिहास में पिछले पंद्रह से सोलह वर्षों का क्वेश्चंस को एनालाइज करने के बाद जितने भी विटामिन से संबंधित क्वेश्चंस पूछा गया है उसको आज की इस वीडियो में कवर करा दूंगा। उसके बाद आपका Science में अगर इस टॉपिक से प्रश्न आता है तो इससे बाहर आपका कहीं भी नहीं आएगा। तो चलिए शुरू कर, करते हैं। तो इस वीडियो को पूरा देखिए और जो भी प्रश्न का आंसर आप लोग पहले से जानते होंगे उसका आंसर आप लोग जरूर कीजिएगा नीचे कमेंट बॉक्स में। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, विटामिन की खोज किसने की थी? आपको थोड़ा सा समय भी हम दे देंगे, आप लोग फटाफट आंसर कर सकते हैं। विटामिन की खोज किसने की थी? सही जवाब यहाँ पर होगा option number A, Casimir Funk. क्या नाम है? Casimir Funk, Casimir Funk, option number A. इसको आप ध्यान रख लीजिए, विटामिन की खोज जो है यही की थी। अच्छा, कासिमिर फंक जो है विटामिन की खोज किस वर्ष की थी? उन्नीस सौ बारह में की थी। अच्छा, विटामिन कितने प्रकार का होता है? दो प्रकार का होता है, एक होता है वसा में घुलनशील और दूसरा होता है पानी में घुलनशील। अब यहाँ पे प्रश्न इस तरीके से पूछता है कि विटामिन डी वसा में घुलनशील, यानी कि वसा में घुलनशील इनमें से कौन सा विटामिन है? चार विटामिन का नाम दे देगा, उसमें से एक पूछ लेगा। तो इसको आप इस तरीके से याद रख लीजिए। देखिए, विटामिन जो है कुल मिलाकर तेरह होता है जो कि यूज होता है, ठीक ना। तो वसा में घुलनशील कौन कौन से विटामिन है? एक तो होता है vitamin A, vitamin D, vitamin E और विटामिन के, ठीक है। ये हो गया आपका वसा में घुलनशील। और वहीं पे बात करें पानी में घुलनशील कौन कौन सी होती है, तो vitamin C, B one, B two, B three, B five, B six, B seven, B nine और बी बारह। देखिए, इसको याद करने के लिए हम आपको एक ट्रिक बता देते हैं। देखिए, इतना विटामिन का नाम है। विटामिन सी आप जानते हैं कि नींबू वगैरह में पाया जाता है, तो ये क्या हो गया? पानी में घुलनशील है। उसके बाद ये सी हो गया, विटामिन सी आपका पानी में घुलनशील। उसके बाद ये बी, बी से संबंधित कुछ यही इंपॉर्टेंट विटामिन्स होते हैं जो अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। तो विटामिन सी आपका हो गया, प्लस में बी के साथ ये B one, B two, three ऐसे करके जो लगा रहेगा, अक्सर ज़्यादातर ये जो है आपका विटामिन ये बी वन बी टू मतलब बी प्रजाति का, बी जाति का, ठीक है, बी जाति का और सी, ये दोनों जो है पानी में घुलनशील होगा। अब बाकी के जितने भी विटामिन होंगे वो सब वसा में घुलनशील होंगे, जैसे कि देखिए ए डी ई के। तो बस आपको यही दो याद रखना है, विटामिन सी और बी जाति का, ठीक है, ये अक्सर सही होगा लगभग। तो चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न देखिए, विटामिन बी सिक्स, ठीक है, विटामिन बी सिक्स की कमी से पुरुष में कौन सा रोग होता है? विटामिन बी सिक्स की कमी से पुरुष में कौन सा रोग होता है? ये वाला होता है अरक्तता, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी अरक्तता। तो देखिए अरक्तता को इंग्लिश में क्या कहते हैं? एनीमिया कहते हैं, ठीक है। तो डायरेक्ट प्रश्न पूछ लेगा कि एनीमिया रोग किस विटामिन की कमी से होता है? विटामिन बी सिक्स की कमी से। विटामिन बी सिक्स का दूसरा नाम क्या है? पायरोडॉक्सिन। क्या नाम है? पायरिडॉक्सिन, ठीक। और विटामिन बी सिक्स किस में मिलता है? दूध, मांस, जिगर, मछली। और ध्यान रखिए ये अरक्तता को इंग्लिश में एनीमिया कहा जाता है। एनीमिया भी लिख देता है और कभी कभी hindi में, तो hindi वाला को आपको जरूर ध्यान रखना है, अरक्तता और इंग्लिश में एनीमिया। आगे चले, विटामिन डी, ठीक है, विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है? विटामिन डी आप लोग आपको बता दें कि ये जो है सूर्य की धूप से मिलता है, सूर्य की रोशनी से, और विटामिन डी की कमी से जो है रिकेटस रोग होता है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही जवाब है। आपको बता दें विटामिन डी का रासायनिक नाम कैल्सीफेरोल है और रिकेटस को दूसरा नाम किस नाम से जाना जाता है? रिकेटस बीमारी को सूखा रोग के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो ऐसे भी रहेगा, सूखा रोग किस विटामिन की कमी के कारण होता है? विटामिन डी की कमी के कारण। और विटामिन डी हमारे शरीर में सबसे तेजी से बनता है और विटामिन डी कहाँ से प्राप्त होती है? सूर्य की रोशनी से। देखते होंगे नया बच्चा जब जन्म लेता है तो दादी नानी क्या कहते हैं कि इस बच्चे को जो है धूप में थोड़ा सुबह सुबह लगा दिया करो, यही लिए कि उसको भी जो है विटामिन डी मिले, ठीक है। आगे चले, अगला प्रश्न है, किस विटामिन की कमी से बच्चों के अंगों की हड्डियां मुड़ जाती है? तुरंत इस प्रश्न में भी कोई दम नहीं है। नए बच्चों की जो हड्डी होती है वो मुड़ जाती है, यही विटामिन डी की कमी से, इसलिए दादी नानी क्या कहते हैं, इसको धूप लगाया करो। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही जवाब है। अभी मैंने आपको बताया है विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या है, कैल्सीफेरोल है, और विटामिन डी की कमी से बच्चों में रिकेटस रोग होता है। औषधियों, ठीक है, औषधियों और उनके कार्य का अध्ययन क्या कहलाता है? औषधियों मतलब मेडिसिन्स, दवाइयाँ और उनके कार्य का अध्ययन को क्या कहते हैं?
औषधि प्रभाव विज्ञान, ऑप्शन नंबर सी, औषधि प्रभाव विज्ञान। अच्छा, औषधि प्रभाव विज्ञान को इंग्लिश में क्या कहते हैं? फार्माकोलॉजी। क्या है? फार्माकोलॉजी। फार्मेजी ऐप का नाम आपने सुना होगा, वहाँ पे क्या मिलता है? दवाइयाँ मिलती है, तो उससे भी याद रख लीजिएगा। फार्माकोलॉजी जो है औषधि प्रभाव विज्ञान की एक शाखा है जो अध्ययन करती है। अगला देखिए, तंबाकू में इनमें से क्या पाया जाता है? तंबाकू में क्या पाया जाता है? निकोटीन। ऑप्शन नंबर ए सही जवाब है, तंबाकू में निकोटीन पाया जाता है। दोस्तों वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, यही से प्रश्न आपका साइंस में जो है इस टॉपिक से पूछेगा तो इससे बाहर नहीं जाएगा। अगर आप लोग कमेंट में बताइएगा चैप्टर वाइज आपको क्लास कराया जाए तो वो भी करा देंगे, कमेंट में बताइएगा। खैर चलिए चलते हैं टॉपिक पर। लौह की कमी से कौन सा रोग होता है? यहाँ पे देखिए हमारे बॉडी में यह गला पर जो है एक रोग होता है, उसको कहते हैं गोइटर। तो ऑप्शन नंबर डी सही जवाब होगा, लौह की कमी से गोइटर रोग होता है। तो ध्यान रखिए गला पर होता है, यहाँ पे गर्दन पर गोइटर रोग, और ये जो है लौह की कमी से होता है। प्रश्न इस तरीके से भी पूछ लेता है, गोइटर रोग जो है लौह की कमी से होता है, ये हमारी बॉडी को किस अंग को प्रभावित करता है? तो ध्यान रखिए गला। छिली हुई सब्जियां, ठीक है, सब्जियां जो हम लोग खाते हैं, हरी हरी सब्जियां, इसको धोने से कौन सा विटामिन निकल जाता है? जब धोने से निकलने की बात हो रही है तो कहने का मतलब पानी में घुलनशील, इसमें कौन है पानी में घुलनशील, इसमें देखिएगा तो विटामिन सी, ठीक है। तो यही होगा आपका छिली हुई सब्जियां जो है विटामिन सी निकल जाएगा अगर उसको धोते हैं तो। तो देखिए मानव शरीर के लिए उपयोगी तेरह प्रमुख विटामिनों का नाम है, जैसे कि चार विटामिन हो गया ए, डी, ई तथा के, वसा में घुलनशील, बाकी के ये हो गया आपका विटामिन सी और बी जाति के जल में, जैसा कि आपको क्या बताया सी प्लस बी जल में, उसके बाद जो भी बचे वसा में। स्कर्वी रोग किस विटामिन की कमी से होता है? स्कर्वी रोग किस विटामिन की कमी से होता है? सही जवाब होगा option number C, vitamin C की कमी से स्कर्वी रोग होता है। विटामिन सी का रासायनिक नाम यानी कि केमिकल नाम क्या है? एस्कॉर्बिक एसिड है, और ये जल में घुलनशील होता है। और विटामिन सी के प्रमुख स्रोत क्या है? नींबू, संतरा, मौसमी, आंवला, टमाटर, पत्तेदार सब्जियां, ये सब। निम्नलिखित में से विटामिन सी सबसे ज़्यादा किस में पाया जाता है? देखिए यहाँ पे आप लोग आंवला खोज रहे होंगे, आंवला, आंवला में सबसे ज़्यादा विटामिन सी होता है, लेकिन यहाँ पे निम्नलिखित कहा गया है, मतलब इन नीचे चार ऑप्शंस में से ही आपको बताना है कि किसमें विटामिन सी सबसे ज़्यादा होता है। तो इसमें होगा नींबू, ठीक है, आंवला रहता तो उसको आप करते आंसर।
उस विटामिन का नाम बताइए जो किसी भी मांसाहारी भोजन में नहीं होता है। मांसाहारी होता है ना, उसमें कौन सा विटामिन नहीं होता है? मांसाहारी में जो है आपका विटामिन सी ही नहीं होगा, क्योंकि ये जलन पानी में घुलनशील है, बाकी के सब आपका वसा में है। तो मांस में जो है आपका बी ट्वेल्व, डी, के ये सब मिलेगा, लेकिन सी नहीं मिलेगा। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही जवाब है। विटामिन बी, ठीक है, बी, विटामिन बी की कमी से कौन सा रोग होता है? वैसे विटामिन बी का बहुत सारे जाति है, लेकिन यहाँ पे विटामिन बी की बात हो रही है। विटामिन बी, बी से बेरी बेरी, इस तरीके से याद रख लीजिए। बेरी बेरी जो है विटामिन बी की कमी से होता है। इसमें कौन सा होता है? विटामिन बी की वन जाति वाला, वन, ठीक ना, पहला वाला बी का। तो ये बेरी बेरी नामक रोग होता है और बी की कमी से होने वाला प्रमुख रोग है ये वाला बेरी बेरी, ठीक है। वह धातु कौन सी है जो विटामिन बी ट्वेल्व यानी कि बी बारह की एक घटक है? बी बारह की एक घटक इनमें से आपको बताना है, उस धातु का नाम बताइए। तो ये होगा आपका cobalt, option number D cobalt. तो देखिए विटामिन बी का दूसरा नाम क्या है? साइनोकोबालामिन, ठीक ना, कोबालामिन। और इसका सोर्स जो है मांस, मछली, जिगर, अंडा, ये सब है, दूध भी है। किस विटामिन की कमी होने पर प्रनाशी रक्तअल्पता हो जाती है? प्रनाशी रक्तअल्पता, डेथ एनीमिया जिसको बोलते हैं। एक होता है एनीमिया, एक होता है डेथ एनीमिया, मतलब जान ले जान लेने वाला, मतलब जान ले ही लेता है ये डेथ एनीमिया, ठीक है। तो ये जो है विटामिन बी बारह की कमी से होता है प्रनाशी रक्तअल्पता। ये hindi में रहेगा तो आप लोग फंस जाइएगा, लेकिन इंग्लिश में दे देगा डेथ एनीमिया तो समझ जाइएगा। तो hindi भी नाम याद रख लीजिए, प्रनाशी रक्तअल्पता। मानव शरीर में संक्रमण को रोकने में मदद करने वाला विटामिन कौन है? संक्रमण संक्रमण को रोकने के लिए मदद करने वाला विटामिन यहाँ पर होगा विटामिन ए, यानी कि हमारे बॉडी में संक्रमण से बचाता है, यानी कि प्रोटेक्ट करता है विटामिन ए। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही जवाब है। देखिए कभी कभी क्या होता है, विटामिन ए को जो है सी में दे देगा, सी नंबर ऑप्शन में, और सी को दे देगा विटामिन सी को ए नंबर ऑप्शन में। तो लग लोग क्या करते हैं, जल्दी जल्दी ऑप्शन ए बी सी ऐसे समझ लेता है कि यही आपका विटामिन सी है, लेकिन देख लीजिएगा vitamin C A number option में है कि बी में है, तो ऐसे तो यहाँ पे विटामिन ए जो है ए नंबर ऑप्शन में है, तो यही आपका सही जवाब है। विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है? रेटिनॉल है, और ये मानव शरीर में संक्रमण रोकने में मदद करता है। और विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी रोग होता है, विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग होता है, और विटामिन डी की कमी से सूखा रोग होता है। मैंने आपको ये सारा क्वेश्चंस करवा दिया है, लेकिन आपको यहाँ पे रिपीट करवा रहा था ताकि अच्छे से याद हो जाए।
रक्त का थक्का बनने में कौन सा विटामिन मदद करता है? ब्लड जमने में जो है, जैसे कि बॉडी का अगर कहीं पे कट जाता है, अगर वो नहीं जमेगा तो ब्लड सारा निकल जाएगा, जिससे कि डेथ हो सकती है। इसलिए विटामिन के का होना आवश्यक है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी जवाब है। विटामिन के जो है रक्त का थक्का बनने में मदद करता है। विटामिन के का रासायनिक नाम यानी कि केमिकल नाम यानी कि वैज्ञानिक नाम क्या है? फिलोक्विनोन। क्या है? फिलोक्विनोन। रतौंधी, ठीक है, मतलब रात में ना दिखना। रतौंधी किस विटामिन की कमी के कारण होता है? रतौंधी जो है विटामिन ए की कमी के कारण होता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही जवाब है। विटामिन ए का रासायनिक नाम रेटिनॉल है और विटामिन ए सबसे ज़्यादा गाजर में पाया जाता है। इसलिए आप लोग सुनते होंगे पुराने व्यक्ति जो कि बुजुर्ग लोग रहते हैं घर के, जिसको रतौंधी धर लेता है तो उसको क्या कहते हैं कि इसको ज़्यादा से ज़्यादा गाजर खिलाओ, ताज़ा ताज़ा गाजर खिलाओ। तो विटामिन ए जो है सबसे ज़्यादा गाजर में होता है। साइट्रिक एसिड किस में पाया जाता है? साइट्रिक एसिड यानी कि साइट्रिक अम्ल किस में पाया जाता है? साइट्रिक एसिड की बात करें तो ये नींबू में पाया जाता है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही जवाब है। साइट्रिक एसिड जो है ज़्यादातर साइट्रस फलों में पाया जाता है। साइट्रस फल जैसे नींबू, संतरा, मौसमी, यानी कि विटामिन सी वाला, ये आपका साइट्रिक एसिड हो गया। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, टार्टरिक अम्ल किस में नहीं पाया जाता है? तीन ऑप्शंस में से तीन में जो है टार्टरिक अम्ल होगा, एक में नहीं है। नहीं वाला को चुनना है। पालक, अंग, अंगूर, कच्चा आम, इमली, चारों में से कौन सही जवाब है? पालक। ठीक है, इमली, अंगूर, कच्चा आम, ये तीन में जो है टार्टरिक अम्ल पाया जाता है। पालक में टार्टरिक अम्ल नहीं पाया जाता है। तो पालक में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो ऑक्जेलिक अम्ल, ऑक्जेलिक एसिड। ठीक है, तो पालक में ये पाया जाता है। तो ये आपका सही जवाब है डी नंबर। विटामिन ए सबसे ज़्यादा किस में पाया जाता है? मैंने अभी आपको तुरंत बताया है, तो ज़्यादा इसमें सोचने की आवश्यकता नहीं है। डी नंबर को आंसर कीजिए, क्योंकि रतौंधी में जो है बहुत ज़्यादा यूजफुल होता है गाजर। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही जवाब है। बीस क्वेश्चन जो है विटामिन से संबंधित बनते हैं। एक ज़रूरी सूचना, अगर आप लोग सीरियसली bihar police यानी कि सीरियस होकर के bihar police कांस्टेबल की तैयारी करना चाहते हैं तो आप लोग इस वेबसाइट पर जरूर जाइए, W W W dot daily study dot co dot in. यहाँ पर bihar police कांस्टेबल से संबंधित आपको फुल प्रैक्टिस सेट जैसा कि एग्जाम में आपका पूछा जाएगा, और जैसा कि इस वीडियो में हम आपको चैप्टर वाइज क्लास कराया है, क्वेश्चंस कराए हैं, वैसा भी आपको यानी कि चैप्टर वाइज यानी कि टॉपिक वाइज आपको क्वेश्चंस मिलेंगे फुल व्याख्या के साथ।
इस वेबसाइट पर आप लोग जरूर जाइएगा, W W W dot daily study dot co dot in, ठीक है। और अंत में आप लोग इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। और जो लोग चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तुरंत चैनल को सब्सक्राइब करके इस बेल आइकन को क्लिक करके इस ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करके रखिएगा, ताकि आने वाले bihar police कांस्टेबल से संबंधित सारा वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और आप लोग अभी बताइएगा कि क्या आपको टॉपिक वाइज भी सेट कराऊं क्या, जैसा कि निचोड़ निचोड़ करके जिस टॉपिक से ज़्यादा क्वेश्चन जैसे पूछे जाते हैं उससे संबंधित उसका जितने भी क्वेश्चंस जिस तरीके से बन सकता है वो सारा क्वेश्चंस टॉपिक वाइज करा दूं क्या, बताइएगा नीचे कमेंट बॉक्स में। वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा, कम से कम एक दोस्त या फिर एक व्हाट्सएप ग्रुप जो कि स्टडी से रिलेटेड हो या फिर टेलीग्राम, जहां भी आपको शेयर करना है, लेकिन शेयर जरूर कीजिए दबा के। जय हिंद, वंदे मातरम।